Hello everyone, Kasa Kay। आज के इस video lecture में मैं आपको जो ट्रिक दूंगा उस ट्रिक से आप thermodynamics में work के कैलकुलेशन से आने वाले किसी भी प्रॉब्लम को विद इन वन मिनट में कर लोगे। इस चैप्टर में सबसे बिग प्रॉब्लम जो बच्चों के सामने आती है कि बहुत सारे फार्मूले हैं इसमें, तो कौन सा फार्मूला कहाँ यूज करना है, ये सब झंझट से हमने बिल्कुल आपको आज़ाद कर दिया है। बेटा जो बताने जा रहा हूँ बहुत यूनिक वे में और पूरी thermodynamic में work का कहाँ कहाँ पे कैसे कैलकुलेशन करना है वो आपके सामने बोर्ड पे है, बस इतना ही है। ध्यान से देखो, हमें thermodynamic में work का कैलकुलेशन दो केस में पूछा जाता है, एक आइडियल गैस में क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन रहता है और एक केमिकल रिएक्शन या फेज चेंज, ये आपको दिख जाएगा क्योंकि रिएक्शन आपको लिखी हुई दिख जाएंगी, या फेज चेंज सॉलिड से लिक्विड में गया, लिक्विड से गैस में, तो वो दिख जाएगा। तो पॉइंट पहले क्लियर हो गया। अब आइडियल गैस में कैसे निकालेंगे, तो वेरी सिंपल, अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो work जो हो जाएगा P into volume final minus volume initial. इस फॉर्मूले से आपको work निकाल देना है। साइन का भी टेंशन नहीं लेना आपको, साइन मैं बताऊंगा वो भी अपने ट्रिक से, तो ये निकाल देंगे। अगर प्रेशर वेरिएबल है तो सर क्या करेंगे, तो फिर इंटीग्रेशन पी डी वी करना पड़ेगा, जहां पे pressure should be function of volume में लेके आना है। ये रेयर है, बहुत कम पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा ये यूज होता है। तो आइडियल गैस में ये बात हो गई कि अगर प्रेशर कांस्टेंट होगा तो फिक्स हो गया फार्मूला, प्रेशर वेरिएबल होगा तो इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, that's it. Now अगर आइसोबारिक प्रोसेस है तो प्रेशर कांस्टेंट हो गया तो work वही सेम फार्मूला आ जाएगा, राइट। आइसोकोरिक वर्ड कहीं पे यूज कर दिया या रिजिड कंटेनर तो work जीरो ही हो जाएगा, टेंशन खत्म। एडियाबैटिक प्रोसेस में चूंकि Q zero होगा तो W जो है वो आपका वो delta U change in internal energy के बराबर हो जाएगा। आइडियल गैस में चेंज इन इंटरनल एनर्जी कैसे निकालते हैं, N C V delta T से, N moles है, C V heat capacity at constant volume जो जनरली गिवन होता है, delta T change in temperature है, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं, राइट। और एक और ध्यान से देखो, आइसोथर्मल प्रोसेस होगा तो कैसे निकालेंगे, तो W is equal to N R T L N V two by V one. आप V one by V two कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए बच्चे इसमें भी कंफ्यूज रहते हैं। बस दोनों को डिवाइड करना है, किसी को भी ऊपर नीचे ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि साइन हम डिसाइड करेंगे डेफिनेटली। फिर ऐसे भी लिख सकते हैं N R T L N P one by P two. तो ये बस आपको ध्यान में रखना, आइडियल गैस में बस यहीं से work निकाला जा सकता है। Now the question is कि सर साइन उसके बाद कैसे देंगे, पॉजिटिव और नेगेटिव, तो वेरी सिंपल है बेटा, इससे अच्छा ट्रिक कहीं नहीं मिलेगा। साइन आप कैसे दोगे work का, आप क्वेश्चन को पढ़ोगे, एक्सपेंशन अगर हो रहा है, एक्सपेंशन कैसे पता लगेगा, इनिशियल वॉल्यूम कम है, फाइनल वॉल्यूम ज़्यादा हो गया, तो पता लग गया एक्सपेंशन हो रहा है, या वर्ड यूज कर देगा कि एक्सपेंशन हो रहा है, तो तो work के आगे वैल्यू के आगे निगेटिव साइन लेना पड़ेगा आपको, इसलिए मैंने इधर निगेटिव पॉजिटिव कुछ नहीं दिखाया, इसको बस पहले कैलकुलेट कर लो, साइन हम डिसाइड करेंगे। सिमिलरली कंप्रेशन हो रहा है तो वो पता लग जाएगा कि वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा होगा, पहले ज़्यादा होगा बाद में कम हो गया होगा, तो work क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो work की वैल्यू के आगे पॉजिटिव साइन रखना है। दूसरा, अगर सिस्टम पे work हो रहा है, ध्यान से देखो, सिस्टम पे work हो रहा है, work डन ऑन सिस्टम, तो फिर पॉजिटिव। कैसे आपको इसको, तो सिस्टम को मानना है कि ये गेस्ट है, तो गेस्ट पे अगर work कर रहे हैं तो पॉजिटिव फीडबैक है, राइट। लेकिन work done by system, system ने work किया, तो अगर गेस्ट से work करा लिए तो निगेटिव फीडबैक है, राइट, तो निगेटिव कर देना है। तो वेरी सिंपल पॉइंट हो गया, system work done by system, system work कर रहा है तो निगेटिव बात है, work done on system, system पे work हो रहा है तो अच्छी बात है, पॉजिटिव फीडबैक है। तो बस यहाँ से आप कनेक्ट कर लेंगे। फेज चेंज या chemical reaction constant pressure and temperature पे होता है, तो work का एक ही फार्मूला है, work is equal to delta N G R T, जहाँ पे आर की वैल्यू फिक्स है eight point three one four, जिसको कैलकुलेशन इजी करने के लिए ट्वेंटी फाइव बाई थ्री भी यूज कर सकते हो। टेम्परेचर ऑलवेज केल्विन में, या कभी कभी क्वेश्चन में आर टी के फॉर्म में ही रहने देता है, that is okay. Main point is कि डेल्टा एन जी क्या है, तो very simple, delta N G is stoichiometric coefficient of product, और कौन सा वाला लेना, जी मतलब गैस वाला लेना आपको, minus stoichiometric coefficient of reactant, और जी अगेन मतलब गैस वाला लेना है। जैसे यहाँ पे मैं एक एग्जांपल से समझाऊं, जब रिएक्शन में कुछ भी मेंशन नहीं है तो सबको गैस फेज मानना है, राइट। वैसे भी एन टू गैस होता है, हाइड्रोजन गैस, अमोनिया गैस। तो यहाँ पे अगर मैं डेल्टा एन जी निकालूं तो देखो स्टोइकियोमेट्री प्रोडक्ट का पहले लेना है, दो है माइनस रिएक्टेंट में यहाँ थ्री आगे और आगे वाला लेना है, ध्यान देना, तो वन, तो टोटल फोर हो गया, तो two minus four that is minus two, जो साइन आए वो साइन लेना बेटा, तो ये माइनस टू हो गया। वैसे इस केस में ये सॉलिड है, एस मतलब सॉलिड, तो इसका नहीं लेंगे, ये सॉलिड है नहीं लेंगे, ये गैस है तो इसका लेंगे। तो इसका अगर मुझे डेल्टा एन जी निकालना हो तो always product minus reactant, product में इसके आगे कुछ नहीं है तो वन, तो वन, और इधर तो सॉलिड है तो कुछ नहीं, या जीरो, तो यहाँ पे वन हो जाएगा। सिमिलरली इस केस में G मतलब गैस, L मतलब लिक्विड, ये सब आपको दिखा देगा, L मतलब लिक्विड, G मतलब गैस। तो इसका अगर मैं डेल्टा एन जी निकालूं तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन, पहले प्रोडक्ट का लेना है तो वन माइनस, क्योंकि इसका क्यों नहीं लिया, क्योंकि ये लिक्विड था तो नहीं लेना है, सॉलिड होगा तो नहीं लेना है, इधर में ये लिक्विड है नहीं लेना है, इधर लेना है तो माइनस टू, तो कितना हो गया माइनस वन। तो ये डेल्टा एन जी आप निकाल लोगे, डेल्टा एन जी आ गया आर और टी। तो सिंपल फेज चेंज या केमिकल रिएक्शन में तो बेटा कोई टेंशन ही नहीं है, डायरेक्ट एक फार्मूला है और डेल्टा एन जी निकालना बच्चों वाला काम है। Now sir sign कैसे देंगे, तो वेरी सिंपल, साइन आप कैसे दोगे, अगर डेल्टा एन जी पॉजिटिव आ रहा है, पॉजिटिव इन the sense जैसे यहाँ पे प्लस साइन के साथ आ रहा है, तो work को निगेटिव करना है। क्यों? क्योंकि ध्यान से समझो, वो डेल्टा एन जी पॉजिटिव होने का मतलब क्या हो गया, प्रोडक्ट में स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट ज़्यादा है गैस का, रिएक्टेंट में कम है, मतलब एक्सपेंशन हुआ है और एक्सपेंशन में work क्या होता है, निगेटिव। पॉइंट वही है, समझने का तरीका अलग है। Similarly delta N G negative होगा तो जैसे इस केस में निगेटिव हुआ, यहाँ निगेटिव हुआ, तो work को क्या करना पड़ेगा, पॉजिटिव, क्योंकि निगेटिव होने का मतलब क्या हो गया, कंप्रेशन हो गया, दबा दिया गया, तभी तो निगेटिव हुआ है। तो डेल्टा एन जी निगेटिव होगा तो work पॉजिटिव हो जाएगा, साइन पॉजिटिव रखना है। और डेल्टा एन जी जीरो हो गया तो सर तो work जीरो हो जाएगा। तो केमिकल रिएक्शन में कैसे निकालना समझा दिया आपको, वेरी सिंपल। और आइडियल गैस में कैसे निकालना है, साइन हम खुद डिसाइड करेंगे, इससे बाहर कुछ नहीं है बेटा, बस यही आपको ध्यान से समझ लेना है। Now next work निकालने का एक और तरीका है, that is graphical method. और इसमें भी बच्चों को बहुत कंफ्यूजन रहता है, तो वो कंफ्यूजन अब खत्म हो जाएगा। ध्यान से समझो, अगर आपको pressure versus volume curve given है तो area under the P V curve will give you work, right. ध्यान देना, प्रोजेक्शन आपको कहाँ पे लेना है, वॉल्यूम वाले एक्सिस पे, जिस एक्सिस पे वॉल्यूम को दिखाया उस पे प्रोजेक्शन लेना है। तो ध्यान से देखो, जैसे यहाँ पे मैंने एक ग्राफ लिया है प्रेशर वर्सेज वॉल्यूम ग्राफ। तो अगर आप ध्यान से देखो ए से बी आ रहे हैं, वो कैसे पता लगा, एरो से। और ए से जब बी आ रहे हो तो ध्यान से देखो वॉल्यूम क्या हो रहा है, एक्स एक्सिस पे बढ़ रहा है, क्योंकि ये ओरिजिन हो गया, ओरिजिन से इधर जैसे जैसे जाएंगे वॉल्यूम बढ़ेगा, तो इसका मतलब ये एक्सपेंशन हो रहा है। एक्सपेंशन हो रहा है तो work का साइन क्या हो जाएगा, निगेटिव। पहली चीज़ तो ये हो गया, तो जो चार ऑप्शन हो गए उसमें से निगेटिव वाला आंसर करना है। नाउ निकालेंगे कैसे, तो वो ध्यान से समझो, अगर ये आइसोथर्मल प्रोसेस होता तो आइसोथर्मल प्रोसेस में एरिया अंडर the curve, तो ध्यान से देखो ये पूरा एरिया, ये एरिया आपको work देता, राइट। लेकिन यही चीज़ अगर मान लो कि इरिवर्सिबल प्रोसेस होती तो इरिवर्सिबल प्रोसेस में आपको क्या ध्यान देना है कि फाइनल प्रेशर कहाँ पे आ रुका। इरिवर्सिबल होने का मतलब ये इनिशियल पॉइंट है, फाइनल पॉइंट ये है, तो ये प्रेशर है, राइट, फाइनल प्रेशर। तो फाइनल प्रेशर से एक लाइन ड्रॉ करनी है और कहाँ से कहाँ तक, जहाँ से जहाँ तक वॉल्यूम का एक्सपेंशन हुआ है, तो फाइनल वाले में ये work है। तो वही पॉइंट को मैंने समझाया कि इस केस में अगर मैं डब्ल्यू रिवर्सिबल की बात करूं तो ये मान लो एरिया ए है और ये एरिया बी है, तो ए प्लस बी एरिया है। और डब्ल्यू इरिवर्सिबल प्रोसेस अगर निकालूं मैं तो सिर्फ क्या है आपका एरिया ए है। तो इसलिए आप ध्यान से देख सकते हो कि अगर आइसोथर्मल प्रोसेस है और एक्सपेंशन हो रहा है, रिवर्सिबल प्रोसेस है, तो डब्ल्यू मैक्स उसी में आएगा। That means maximum work आपको तब मिलेगा जब रिवर्सिबल प्रोसेस हो और आइसोथर्मल एक्सपेंशन हो रहा हो। वहीं पे आप ध्यान से देखो, यहाँ पे यहाँ पे क्या हो रहा है, बी से ए पे जा रहा है। कैसे, एरो से पता लगा, बी से ए पे इधर की तरफ मतलब वॉल्यूम कम हो रहा है, मतलब कंप्रेशन हो रहा है। तो ध्यान से देखो, अभी भी चूंकि रिवर्सिबल प्रोसेस अगर होगी तो उसका work यही रहेगा, ये वाला पूरा, राइट, अभी भी ये work तो वही रहेगा। That is मान लो ये एरिया ए मान लेता हूँ और ये एरिया बी, तो work क्या हो जाएगा रिवर्सिबल प्रोसेस का, ए प्लस बी जब कंप्रेशन हो रहा है तो। लेकिन इरिवर्सिबल में क्या होगा, यहाँ से आपने स्टार्ट किया, फाइनल पॉइंट आपका ये है, फाइनल प्रेशर ये है, तो फाइनल प्रेशर से एक लाइन खींचनी है, राइट, और कहाँ से कहाँ तक जो वॉल्यूम का जहाँ से जहाँ तक चेंज हुआ है, तो ये ध्यान से देखो ये भी work एक्स्ट्रा आ गया। तो W irreversible अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो A plus B और इसको मान लेता हूँ C, तो ये C area भी है। तो मैं जो समझाना चाह रहा हूँ वो यही कि अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस है, इरिवर्सिबल प्रोसेस, तो मैक्सिमम work आपको कब मिलेगा, जब आइसोथर्मल कंप्रेशन हो। ध्यान से देखो ये कंप्रेशन हो रहा है, तो जब कंप्रेशन होगा और मैक्सिमम work चाहिए तो इरिवर्सिबल प्रोसेस कराना पड़ेगा, और अगर एक्सपेंशन हो रहा है और आपको मैक्सिमम work चाहिए तो रिवर्सिबल प्रोसेस कराना पड़ेगा। तो ये पॉइंट ध्यान रखना है, राइट। तो ये समझ में आया। और एरिया अंडर the curve, यहाँ पे प्रेशर वर्सेज वॉल्यूम, अगर कभी भी कर्व गिवन हो, अगर प्रेशर ये वाला कांस्टेंट है तो ये आइसोबारिक हो गया, अगर ये वॉल्यूम कांस्टेंट है तो ये आइसोकोरिक हो गया। ऑलवेज जो होता है आइसोथर्मल वो एडियाबैटिक से ऊपर होते हैं, बस ये ध्यान रखना, एडियाबैटिक से ऊपर होते हैं। तो ये आइसोथर्मल होंगे क्योंकि इसमें work ज़्यादा होगा और एडियाबैटिक में work कम होगा, राइट। तो वही पॉइंट को मैंने यहाँ लिखा है कि work जो आइसोथर्मल प्रोसेस में होगा वो ज़्यादा आएगा एडियाबैटिक प्रोसेस से। एक और point that is very very important, ये सब पॉइंट पे क्वेश्चन आए हुए बेटा और बहुत इंपॉर्टेंट है। एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा तो, और बच्चे रटते हैं, रटना नहीं है समझना है। एडियाबैटिक एक्सपेंशन हो रहा है तो एडियाबैटिक में work क्या हो जाएगा, डेल्टा यू के बराबर, क्योंकि क्यू जीरो हो गया। डेल्टा यू क्या होता है, N C V delta T. आप क्या बोल रहे हो, एक्सपेंशन, एक्सपेंशन में work क्या होता है, निगेटिव। अब ये वैल्यू निगेटिव कब हो सकते हैं, एन तो मोल्स है, एक फिक्स नंबर है, C V heat capacity at constant volume, ये भी एक फिक्स नंबर है। डेल्टा टी को निगेटिव होना पड़ेगा, डेल्टा टी कब निगेटिव होगा, delta always final minus initial define होता है, तो ये कब निगेटिव हो सकता है, जब इनिशियल टेम्परेचर ज़्यादा हो फाइनल कम हो, तो that means temperature कम हुआ है, तो कभी भी एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा तो क्या होगा, कूलिंग होगा, ये सब वर्ड यूज कर सकता है। वैसे ही एडियाबैटिक कंप्रेशन हुआ, कंप्रेशन हुआ तो एडियाबैटिक है तो Q zero delta U W के बराबर, और डेल्टा यू क्या होता है, N C V delta T, right. अब कंप्रेशन हो रहा है तो work हमें मालूम है साइंस से क्या, पॉजिटिव, तो work पॉजिटिव कब होगा, जब delta T positive, delta T positive मतलब T final minus T initial positive, that means T final greater होना चाहिए, that means क्या हुआ है, हीटिंग हुआ है। तो ये ध्यान रखना, एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा तो कूलिंग, एडियाबैटिक कंप्रेशन होगा तो हीटिंग। अगर आपको मैक्सिमम work चाहिए, एक्सपेंशन हो रहा है तो रिवर्सल प्रोसेस कराना पड़ेगा। अगर आपको मैक्सिमम work चाहिए, कंप्रेशन हो रहा है तो आपको इरिवर्सिबल प्रोसेस कराना पड़ेगा। ये ध्यान रखना, जब इरिवर्सिबल प्रोसेस हो तो फाइनल प्रेशर कहाँ पे गया, वहाँ से आपको एक लाइन ड्रॉ करना है, वॉल्यूम कहाँ से कहाँ तक चेंज हुआ। जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो तो फाइनल प्रेशर मेरा यहाँ पे, यहाँ पे फाइनल पॉइंट है, तो इसलिए ये एक लाइन ड्रॉ किया और दो वॉल्यूम के बीच में, तो इसलिए बस इतना ही हमारा work है इरिवर्सिबल में। वैसे यहाँ पे कैसे कि यहाँ से यहाँ गए, ये फाइनल है और वॉल्यूम कहाँ से कहाँ तक चेंज हुआ है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, तो ये पॉइंट और ये पूरा ऐसे कर देना है, एक आपको रेक्टेंगल टाइप का बना देना है फाइनल प्रेशर से लेते हुए दोनों वॉल्यूम के बीच का। तो ये ध्यान से देखो, ये तो इतना आया ही, प्लस ये वाला भी आ गया, तो इसलिए work इसमें ज़्यादा होगा। Now application की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर वन जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में पूछा हुआ है, किस तरह से ग्राफ दे दिया, work पूछा गया है जूल्स में। तो, तो ध्यान से देखना, यूनिट का भी यहाँ पे ध्यान रखना है। तो पहले तो work में वन से टू का निकाल लेता हूँ। work वन से टू का क्या हो जाएगा, आइसोबारिक प्रोसेस है, तो वॉल्यूम का चेंज फोर्टी माइनस ट्वेंटी ट्वेंटी हो गया और इनटू प्रेशर वन है, राइट, तो ये हो गया ट्वेंटी। ध्यान दे ये बार इनटू लीटर आया है, इसको अगर मैं जूल्स में कन्वर्ट करूं तो one bar litre is equal to hundred joule होता है, तो इसलिए twenty into hundred plus minus आपको मालूम ही है क्या हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है, तो work निगेटिव कर देना है। डब्लू टू से थ्री का निकालो तो आइसोकोरिक प्रोसेस, तो work क्या हो गया जीरो। उसका डब्लू थ्री से वन का निकाल लो, थ्री से वन आइसोथर्मल प्रोसेस है, राइट, पीवी ग्राफ गिवन है आपको, तो क्या फॉर्मूला होता है N R T L N V two by V one, आपको बताया, लगा लो, और साइन तो हम डिसाइड करेंगे। अब एन आर टी नहीं गिवन है सर, तो वन मोल गिवन है, और you know P V is equal to क्या होता है एन आर टी, तो कहीं पे भी निकाल लो आप, आइदर कंडीशन वन पे निकाल लो या कंडीशन टू पे या थ्री पे, जहाँ पे भी मन करे। तो मैं वन पे लगाना चाह रहा हूँ, तो वन पे प्रेशर मेरा कितना वन बार, वॉल्यूम वहाँ पे कितना है twenty, P V is equal to N R T, तो एन आर टी की वैल्यू मैं डायरेक्ट क्या लिख सकता हूँ, पी वी वन इंटू वहाँ पे वॉल्यूम कितना है ट्वेंटी। आप चाहो तो पॉइंट टू पे भी लिख सकते हो फोर्टी वॉल्यूम, बट ध्यान देना प्रेशर कितना है यहाँ पे आकर के पॉइंट फाइव, तो वही आएगा ट्वेंटी आएगा, राइट। तो ये हो गया L N of V two by V one, तो फोर्टी बाई ट्वेंटी, राइट, तो ये कितना होगा ट्वेंटी। यहाँ पे ध्यान देना नेचुरल लॉग है, इसको लॉग विथ बेस टेन में कन्वर्ट करना है, तो टू पॉइंट थ्री और ये लॉग टू कितना होता है पॉइंट थ्री, राइट। तो ये सब मल्टीप्लाई कर लो तो ये अप्रॉक्स कितना आ जाएगा, आप ध्यान से देखो तो ये वन थ्री एट जीरो के आसपास आ जाएगा, क्योंकि इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है जोल्स के लिए। अब ध्यान देना ये क्या हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, तो ये क्या आएगा पॉजिटिव। वैसे हमें मैग्नीट्यूड पूछा गया है तो लेकिन ध्यान देना यहाँ तक। उसके बाद टोटल प्रोसेस का work, तो ये प्लस ये प्लस ये, तो ये ध्यान देना ये माइनस है और ये प्लस है, तो ये टू थाउजेंड है आपका, और वन थ्री एट जीरो हटा दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी। तो अब ये मॉड के साथ बताना, ये नहीं कि सबको ऐड कर दिया, तो ये पॉइंट ध्यान रखना था, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए।
क्वेश्चन नंबर टू में फाइव मोल से हीलियम गैस का एक्सपेंड हो रहा है। अगेन इस बात पे ध्यान देना है, मतलब work नेगेटिव बट मैग्नीट्यूड पूछ रहा है मैक्सिमम work का, तो फिर कोई बात नहीं है। आइसोथर्मल प्रोसेस है और मैक्सिमम work, तो वो कब होगा, जब रिवर्सिबल प्रोसेस होगा तो, एंड रिवर्सिबल लिख ही दिया है three hundred kelvin from ten litre to twenty litre, तो work बताना है। तो आइसोथर्मल प्रोसेस में work का formula N R T L N V two by V one, चूंकि मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं इसलिए माइनस प्लस का यहाँ पे झंझट ही नहीं है। मोल्स आपको गिवन था फाइव, are की value eight point three, temperature three hundred kelvin, L N twenty by ten कर दो, तो ये आपका कितना आ जाएगा five into eight point three into three hundred, right. और ये नेचुरल लॉग है, उसको लॉग विथ बेस टेन में कन्वर्ट करोगे तो कितना हो जाएगा टू पॉइंट थ्री और लॉग टू पॉइंट थ्री। तो मल्टीप्लाई कैसे करेंगे वो भी ध्यान से देखो, ये इसका टेन आया और इसका टेन, तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, तो ध्यान से देखो कितना आ जाएगा फाइव एटी थ्री थ्री और ट्वेंटी थ्री और इनटू में पॉइंट थ्री है, तो ये ध्यान रखना। तो ये सब अप्रॉक्स करोगे तो आपको कितना आ जाएगा एट सिक्स थ्री जीरो के आसपास। कैसे, अगर मैं इसको एटी भी लूँ तो eight five the forty, four hundred तो यही हो गया, और इसको ट्वेंटी फाइव लूँ तो इंटू सेवेंटी फाइव और इंटू में पॉइंट थ्री, राइट। तो ये अगर ध्यान से देखो तो आप इसको कितना कर सकते हो one twenty, right. Four hundred into point three कितना हो गया वन ट्वेंटी। कैसे है, क्योंकि इसका ये टेन से टेन तो वन ट्वेंटी, तो one twenty into seventy five जो कि अप्रॉक्स कितना आएगा ये आएगा। कभी भी आपको प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं करना है क्योंकि ऑप्शन गिवन है, तो आप क्लोज तक को आप पहुंच सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री में फाइव मोल्स आइडियल गैस का था, वन बार प्रेशर, इतना टेम्परेचर पे एक्सपेंडेड इनटू वैक्यूम, बस ये वर्ड से देखो खत्म। अब ये इतना जो इन्फॉर्मेशन गिवन है ये सब फालतू का है। कभी कभी बच्चे यही सब समझ नहीं पाते हैं और वो क्वेश्चन को गलत करके आ जाते हैं कि ये सब में से कोई होगा। वैक्यूम है मतलब प्रेशर जीरो, प्रेशर जीरो तो work जीरो, क्यों? क्योंकि work क्या था पी डी वी, तो प्रेशर ही जीरो है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Now next question number four में ideal gas expand one litre to ten litre against constant external pressure of one bar, तो work किलो जूल में बताना है। तो यहाँ पे देखो मैं जो पॉइंट सब बताया था आपको इसी वजह से, एक तो एक्सपेंशन हो रहा है तो work नेगेटिव होगा इसलिए ये ऑप्शन गया, इन तीनों में से कोई होगा। One litre to ten against constant external pressure मतलब हमारा कैसा होगा इरिवर्सिबल प्रोसेस, तो work क्या हो जाएगा पी डेल्टा we मतलब volume final minus volume initial. P कितना है one bar, volume final minus initial कितना हो गया टेन माइनस वन नाइन, तो ये नाइन बार इंटू लीटर हुआ, वन बार लीटर हंड्रेड के बराबर होता है, तो ये कितना हो जाएगा नाइन हंड्रेड जूल। हमें किस में चाहिए किलो जूल में, तो इसको डिवाइड कर दोगे तो पॉइंट नाइन किलो जूल, और चूंकि एक्सपेंशन हो रहा है तो नेगेटिव, तो इसलिए ऑप्शन सी। तो ध्यान से देखो ऐसे करना है।
Question number five में find work when one mole of ethane burnt in oxygen completely at five hundred kelvin. तो ध्यान देना है यहाँ पे ये रिएक्शन आ गया, कैसे, क्योंकि इथेन को बर्न कर रहे हैं तो सी टू एच सिक्स को ऑक्सीजन में बर्न किया तो क्या मिलेगा, completely C O two and water. ऐसी रिएक्शन को बैलेंस कैसे करेंगे वो भी बता रखा हूँ। दो कार्बन है तो दो, छः हाइड्रोजन है तो यहाँ तीन, यहाँ टोटल सेवन हो गए तो यहाँ सेवन बाई टू। अब यहाँ पे इस टेम्परेचर का यूज है फाइव हंड्रेड केल्विन है, इसलिए वाटर किस में होगा, गैस फेज में। सी ओ टू तो गैस में रहेगा, ओ टू गैस है ही, ईथेन आपका गैस है ही। अगर ये temperature hundred degree Celsius that means three seventy three से कम होता है तो यहाँ पे फिर हमें लिक्विड लेना पड़ता है, इसलिए फिर डेल्टा एन जी में वो नहीं आता। तो अभी डेल्टा एन जी कितना हो जाएगा, ध्यान से देखो, three plus two five minus seven by two that is three point five और ये वन तो फोर पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया पॉइंट फाइव। work क्या होता है रिएक्शन में, delta N G R T point five, R हो गया आपका eight point three, temperature five hundred. तो इसका दोनों पॉइंट हटा दो आप, तो ये टेन ये टेन ये कैंसिल हो गया। ध्यान से देखो ये twenty five into eighty three, यहाँ पे ही बच्चे कैलकुलेशन करते हैं, नहीं करना बेटा, ध्यान से देखो इसको एट्टी लो तो ट्वेंटी फाइव और एट्टी कितना हो गया टू थाउजेंड के आसपास, टू थाउजेंड से थोड़ा ज़्यादा, आंसर क्या हो जाएगा ए। नाउ यहाँ पे प्लस या माइनस अगर हमें करना होता तो ध्यान से देखो भाई सब है यहाँ पे सारे प्लस में दिए हुए हैं, इसलिए अगर प्लस माइनस करना होता तो डेल्टा एन जी पॉजिटिव आया है, मतलब एक्सपेंशन हो रहा है, तो work क्या होता है निगेटिव, तो बाय the way work आता निगेटिव। तो नाउ जाते जाते ज्ञान की बात, और that is very important कि यूनिट का कन्वर्जन वन कैलोरी जो होता है वो फोर पॉइंट वन एट, जिसको कैलकुलेशन इजी करने के लिए फोर पॉइंट टू जूल या अप्रॉक्स फोर जूल लेकर के भी आप कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑप्शन कैसे गिवन है, right. One A T M litre, generally जो प्रेशर ए टी एम में वॉल्यूम लीटर में, तो अगर उसको जूल्स में ले जाना हो तो one zero one point three two five होता है, जिसको वन जीरो वन जूल भी ले सकते हो और कैलकुलेशन को इजी करने के लिए हंड्रेड भी ले सकते हो। वैसे ही वन बार लीटर जो है वो हंड्रेड जूल के बराबर है, तो ये ध्यान रखना, इसलिए यूनिट में ही दिक्कत होती है बच्चों को। दूसरा work कहाँ कहाँ पे जीरो हो सकता है, आइसोकोरिक प्रोसेस बोल दिया तो डेल्टा एन जी जीरो हो गया तो वहाँ पे work जीरो होगा। वैक्यूम वर्ड यूज कर दिया है, work जीरो कर देना है। रिजिड कंटेनर बोला, work जीरो क्योंकि डेल्टा we zero हो जाएगा। फ्री एक्सपेंशन कहीं पे वर्ड यूज कर रहा है, delta G zero. Phase change में सॉलिड से लिक्विड में जा रहा है या लिक्विड से सॉलिड में, तो वहाँ पे भी work जीरो। तो ये पॉइंट ध्यान रखना बेटा, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, खोज खोज करके निकाला है मैंने। तीसरा कि it is a path function, और अगर ये पाथ फंक्शन है तो ये पाथ पे डिपेंड तो करेगा, लेकिन एक केस में ये स्टेट फंक्शन हो जाएगा, और वो कौन सा, एडियाबैटिक। क्यों? एडियाबैटिक में चेंज इन हीट जीरो, तो delta U equal to Q plus W, Q zero हो गया तो डेल्टा यू डब्ल्यू के बराबर। चूंकि डेल्टा यू आपका स्टेट फंक्शन है और वो डब्ल्यू के बराबर हो रहा है तो डब्ल्यू भी इस केस में क्या हो गया, स्टेट फंक्शन। तो इसलिए ध्यान देना, work सिर्फ एक ही केस में स्टेट फंक्शन हो सकता है एडियाबैटिक प्रोसेस में, अदरवाइज work जो है वो एक पाथ फंक्शन है। तो ये एक तरह से प्रोसेस डिपेंडेंट हो गया, किसी पर्टिकुलर प्रोसेस में तो ये स्टेट फंक्शन हो सकता है। इन जनरल अब यहाँ पे जो बच्चों को कंफ्यूजन होता है वो भी ध्यान से सुन लेना। अगर पूछा work is a तो पाथ फंक्शन, लेकिन work इन एडियाबैटिक प्रोसेस तो फिर स्टेट फंक्शन। तो इसलिए ध्यान से समझना आपको पॉइंट को। और रही बात की work का फॉर्मूला होता क्या है, एफ डॉट एस, ये आप फिजिक्स में पढ़ते हो, राइट। और we know कि जो प्रेशर होता है वो फोर्स बाय एरिया होता है, तो यहाँ से फोर्स क्या ले सकते हो, प्रेशर इनटू एरिया, राइट। तो यहाँ पे लिख दो प्रेशर इनटू एरिया इनटू ये लेंथ आपका, तो ये एरिया इनटू लेंथ क्या हो गया, डीवी, वॉल्यूम हो गया, राइट। तो इसलिए पी डीवी करते हैं। तो चूंकि केमिस्ट्री में प्रेशर से ज़्यादा रिलेशन होता है, फोर्स की बात ही नहीं करते हैं, इसलिए हम यहाँ पे ऐसे और फिजिक्स में ऐसे निकलते हैं। तो I hope मेरा ये प्रयास आपको समझ में आया होगा। बेटा आप work पूरे thermodynamics में कहीं से भी पूछ ले, आपको जो दो केस बताया वहीं से आएगा, उसको अच्छे से समझ लो, उससे बाहर कुछ नहीं है। Thank you.